हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha gk with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम पेपर फाइव का एक और प्रतिवेदन पढ़ने वाले। इसके पहले मैं दो तीन प्रतिवेदन आपको करवा चुकी हूँ। मैंने अपने नोट्स में भी प्रतिवेदन के दो से तीन एग्जाम्पल दिए हैं। तो प्रतिवेदन कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि कार्यालयीन होते हैं, सामाजिक होते हैं, है ना, तो इस प्रकार से न्यायालयीन होते हैं। तो अलग-अलग प्रतिवेदन होते हैं। आज का जो हमारा प्रतिवेदन है वो सामाजिक प्रतिवेदन है, तो उसके बारे में हम पढ़ेंगे। <clears throat> फर्स्टली, आप अगर मेरे चैनल पे पहली बार हैं, पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। तो आज का जो हमारा प्रतिवेदन का टॉपिक है वो है शिशु आहार की गुणवत्ता संबंधी प्रतिवेदन लिखो। मतलब देखिए, प्रतिवेदन का मतलब होता है रिपोर्ट। इंग्लिश में जो रिपोर्ट होती है वही उसको ही हिंदी में प्रतिवेदन कहा जाता है। जैसे कि आपको कोई एक्सीडेंट हुआ है और मतलब किसी का एक्सीडेंट हुआ है और आप वहाँ से जा रहे हैं और न्यूज़पेपर में उसके बारे में कुछ पूरा लिखना है कि क्या हुआ एक्सीडेंट में, इस दौरान कितने बजे हुआ, क्या हुआ, तो मतलब पूरी रिपोर्ट जो हम देते हैं वो क्या कहलाता है, प्रतिवेदन कहलाता है। इसकी अगर डेफिनेशन दी जाए तो ऐसे विवरण प्रतिवेदन कहलाते हैं जो किसी वस्तु, स्थान, परिस्थिति या घटना के सूक्ष्म निरीक्षण के बाद तैयार किए जाते हैं। जैसे कि न्यूज़ वाले करते हैं, न्यूज़ वाले न्यूज़ देते हैं, उसके पहले अपनी पूरी रिपोर्ट तैयार करते हैं, मतलब प्रतिवेदन तैयार करते हैं। <coughs> तो जो प्रतिवेदन का चरण चरण होते हैं <coughs> उसमें निम्न बातों का ध्यान रखा जाता है, जैसे कि समस्या को सबसे पहले परिभाषित करना, क्या समस्याएँ हैं, आवश्यक सूचना को संग्रहित करना और सूचनाओं का विश्लेषण करना। तो ये जो है प्रतिवेदन के चरण होते हैं। तो क्या कहलाते हैं प्रतिवेदन? ऐसे विवरण प्रतिवेदन कहलाते हैं जो किसी वस्तु, स्थान, परिस्थिति या घटना के सूक्ष्म निरीक्षण के बाद तैयार किए जाते हैं। इसके चरण में क्या हो जाएगा? समस्या को परिभाषित करना, आवश्यक सूचना को संग्रहित करना और सूचनाओं का विश्लेषण करना। अब हमारा टॉपिक ये है कि शिक्षा आहार की गुणवत्ता संबंधी प्रतिवेदन लिखो। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे हिंदी के नोट्स परचेज़ किए हैं तो प्लीज़ इसकी पीडीएफ आप मुझसे ले लीजिएगा। और मैंने इसके लिए हिंदी के लिए अलग ग्रुप बनाया है। अगर आप तक ये न्यूज़ नहीं पहुंची हो तो प्लीज़ मुझसे संपर्क करके उस ग्रुप में जुड़ जाइएगा। उस ग्रुप में आपको डेली अपडेट मिलता रहेगा हिंदी ग्रामर का। जब भी मुझे लगेगा कि इस यहाँ पे हिंदी आपको आज करना चाहिए या ये देना चाहिए तो आपको वहाँ पे ग्रामर का जो रहेगा सेक्शन मिलता रहेगा, तो आप वहाँ पे जुड़ जाइएगा। तो क्वेश्चन है शिशु आहार की गुणवत्ता संबंधी प्रतिवेदन। कोई चेक करने गया है, अब अध्यक्ष को लिख रहा है कि हमने वहाँ पे चेक किया है तो वहाँ पे क्या है गुण, मतलब खान जो आहार है वो बच्चों को सही मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, वो हमको रिपोर्ट देनी है। रिपोर्ट में सबसे पहले हम लिखेंगे पूरे जो सर्वेक्षण समिति है जिन्होंने किया है उनका आगे हम पूरे डिटेल लिखेंगे ऊपर। तो ये भोपाल की समिति है, जन स्वास्थ्य सर्वेक्षण समिति है, भोपाल में है। अध्यक्ष के लिए लिख रहे हैं, अध्यक्ष द्वारा लिखी जा रही है शिशु कल्याण आयोग विदिशा महोदय। ये जिसके तरफ से लिखी जा रही है और जिसके लिए लिखी जा रही है ये वो है। अब शिशु आहार की गुणवत्ता, हमारी समिति ने अभी हाल ही में बाजार में बिकने वाले विभिन्न शिशु आहार की गुणवत्ता के संबंध में जांच कराई। शोधकर्ताओं ने कई ऐसे तथ्यों की ओर हमारा ध्यान आकर्षित कराया जिसके कारण शिशु आहार पौष्टिक और स्वास्थ्यप्रद नहीं सिद्ध होते हैं। शोधकर्ताओं के अनुसार कई शिशु आहारों में अपेक्षित कैलोरी या प्रोटीन की मात्रा नहीं होती है। इन आहारों में जल की मात्रा ज़्यादा होती है। शिशु को पर्याप्त प्रोटीन की आवश्यकता होती है। इसमें यह लिख सकते हैं कि जो गाढ़ापन नहीं होता है, पतला रहता है जो आहार होता है, जो इस आहार में नगण्य है, जिसके कारण शिशुओं का स्वास्थ्य चिंताजनक बनता रहा है। क्या लिखना है हमको? हमारी समिति ने अभी हाल ही में बाजार से बिकने वाली किस समिति ने? जन स्वास्थ्य सर्वेक्षण समिति भोपाल ने। किसको लिए लिखा जा रहा है? शिशु कल्याण आयोग को, विदिशा को लिखा जा रहा है। तो हमारी समिति ने अभी हाल ही में बाजार में बिकने वाले शिशु आहार की गुणवत्ता के संबंध में जांच कराई। शोधकर्ताओं ने कई ऐसे तथ्यों की ओर हमारा ध्यान आकर्षित कराया जिसके कारण शिशु आहार पौष्टिक और स्वास्थ्यप्रद नहीं सिद्ध होते हैं। शोधकर्ताओं के अनुसार कई शिशु आहारों में अपेक्षित कैलोरी या प्रोटीन की मात्रा नहीं है। इन आहार में जल की मात्रा ज़्यादा है। शिशु को पर्याप्त प्रोटीन की आवश्यकता होती है जो इस आहार में नगण्य है, जिसके कारण शिशुओं का स्वास्थ्य चिंताजनक बनता जा रहा है। समिति की ओर से यह सुझाव दिया जा रहा है कि सरकार शिशु आहार बनाने वाली व्यावसायिक संस्थाओं के लिए गुणवत्ता को बनाए रखने की शर्त का कड़ाई से पालन करे और दोषी को दंडित करे। प्रभावित शिशुओं के स्वास्थ्य की क्षतिपूर्ति के लिए आवश्यक चिकित्सा आदि के प्रबंध का दायित्व भी इन संस्थाओं का होना चाहिए। भवदीय जो सचिव का नाम हो वो सचिव लिख दीजिएगा, मैंने यहाँ पे अपना नाम लिख दिया है। तो जिन जो लिख रहे हैं सचिव वो उनका नाम हमने यहाँ पे लिख दिया। तो इस प्रकार से आप ये प्रतिवेदन, सामाजिक प्रतिवेदन का प्रकार है, आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। आपने वहाँ पे चेक किया, चेक करने के बाद आपने क्या रिपोर्ट बनाई कि वहाँ पे आपने जब चेक किया अलग अलग जगह पे जहाँ पे शिशु आहार दिया जा रहा है वहाँ पे, जैसे कि अभी एक रिपोर्ट बनाई जा सकती है कोरोना वायरस के चलते जगह जगह पे जो है आहार वितरण किया जा रहा है, वहाँ पे क्या कमी पाई गई है, क्या दिखा है आपको, तो आप खुद से भी अपना एक रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। शुरू में जो पहुँचा रहा है, फिर नीचे जिसके जो जिसको पहुँचाया जा रहा है उसका नाम लिख के और फिर अपनी पूरी आपने रिपोर्ट लिख देनी है। तो इस प्रकार से आप ये अपनी रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा आज का प्रतिवेदन। इसी प्रकार से अलग अलग प्रतिवेदन, कार्यालयीन लेटर, विज्ञापन, ये मैं आपको लाती रहूँगी और आप वीडियो पे बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये मेरे नोट्स हैं जो मॉडर्न हिस्ट्री के टू हंड्रेड रुपीज़ के हैं। यहाँ पे क्वेश्चन आंसर फॉर्म में आपको थ्री सिक्स फिफ्टीन मार्क मिल जाएगा। फ्रेम किया हुआ आंसर है, आपको एग्जाम में वैसा का ही वैसा लिखना है। प्राचीन इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, रसायन शास्त्र, एथिक्स और हिंदी ये तैयार हैं, आप इन्हें परचेस कर सकते हैं। और नेक्स्ट साइंस एंड टेक्नोलॉजी बन रहा है, जैसे ही बन जाएगा वो उसकी जानकारी आपको दे दी जाएगी। सो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और नोट्स के अगर आपको परचेज़ करना है तो मुझे इस नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। आ, साथ ही साथ मध्य प्रदेश के लिए भी पाँच हज़ार क्वेश्चन की एक मैं सीरीज़ बना रही हूँ जिसमें आपको पाँच हज़ार क्वेश्चन मिलेंगे मध्य प्रदेश के वन लाइनर जो अलग अलग बुक से मैंने निकाले हैं। तो उसके बाद भाग ग्यारह हो चुके हैं, भाग बारह में आज रात तक आपको दे दूँगी, तो उसको भी अपनी कॉपी में नोट डाउन करते रहिएगा। Okay friends, thank you.